बीपीएससी शिक्षकों को अभी नहीं मिलेगा वेतन, इस कारण करना होगा इंतजार, जाने कब तक मिलेगी सैलरी। शिक्षा विभाग के एसीएम kk pathak ने कहा था कि नवनियुक्त शिक्षकों को समय पे वेतन दे दिया जाएगा, लेकिन बिहार के स्कूलों में बहाल बीपीएससी शिक्षकों को वेतन के लिए अभी और इंतजार करना होगा। उनकी पहली सैलरी में एक पेंच परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर यानी प्राण नंबर का फंस गया है। राज्य सरकार वेतन भुगतान के लिए जिलों को आवंटन दे चुकी है, अरबों में आवंटन दिया गया है। जैसे ही फंसे पेच का समाधान होगा, शिक्षकों के बैंक खाते में पहली सैलरी चली जाएगी, उसके बाद वेतन भुगतान का रास्ता खुल जाएगा। वैसे इस पैच विभाग के स्तर से पूरी कोशिश की जा रही है कि पैच का समाधान कर शिक्षकों को वेतन मिल जाए। नवनियुक्त शिक्षकों को कम से कम दो से तीन सप्ताह तक का और इंतजार करना पड़ सकता है, जब तक सभी शिक्षकों को प्राण कार्ड निर्गत नहीं कर दिया जाता है और उन्हें प्राण नंबर नहीं मिल जाता, तब भुगतान संभव नहीं हो पाएगा। प्राण नंबर यानी permanent retirement account number nation pension system में शामिल होने वाले सभी सरकारी सेवकों को प्राण कार्ड निर्गत किया जाना अनिवार्य है। प्राण नंबर बारह अंकों का होता है। विभाग तेजी से शिक्षकों को प्राण नंबर प्राप्त करने को प्रेरित कर रहा है ताकि समय पर उनके वेतन का भुगतान किया जा सके। हाल में बीपीएससी के से पास होकर नियुक्त हुए शिक्षकों का ऑनलाइन प्राण कार्ड खोला जाना है। यह विशेष महत्वपूर्ण कार्य है। इसे प्राथमिकता सूची में पहले स्थान पर रखकर सभी नवनियुक्त शिक्षकों को प्राण कार्ड प्राप्त करने के लिए निर्देश दे दिया गया है। डीपीओ ने सभी बीईओ को शिक्षकों से जैसे जैसे प्राण कार्ड प्राप्त हो उसकी हार्ड कॉपी उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। अब तक मात्र पचास फीसदी शिक्षक प्राण नंबर प्राप्त कर सके हैं। कथित तौर पर बहुत सारे शिक्षक प्राण कार्ड के लिए अप्लाई के दौरान गलती कर गए। ऐसे प्राण कार्ड को कोषागार कार्यालय द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है। इन शिक्षकों को सुधार कर फिर से आवेदन करना होगा। एक बार आपको फिर से बताते चले कि बिहार के 446 स्कूलों की मान्यता सस्पेंड कर दिया गया है, जिसमें चार सौ उनचालीस माध्यमिक और सात उच्च माध्यमिक स्कूल शामिल है। सोमवार को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के शशि निकाय की बैठक आयोजित की गई और इसमें यह फैसला लिया गया। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा कि मापदंड को पूरा नहीं करने पर स्कूलों के खिलाफ यह एक्शन हुआ है। आनंद किशोर ने बताया कि जिस स्कूलों की मान्यता को निलंबित किया गया वे स्कूल निर्धारित मापदंड को पूरा नहीं कर रहे थे। किसी स्कूल में कक्षाओं की कमी तो कहीं शिक्षक नहीं है, वहीं कई स्कूलों ने जांच कार्य में सहयोग नहीं किया। इन सभी स्कूलों की जांच शिक्षा विभाग के अधिकारी ने की थी। अधिकारियों की रिपोर्ट पर ही बिहार बोर्ड से संबद्धता प्राप्त प्रदेश के चार सौ छियालीस स्कूल की संबद्धता निलंबित कर दी गई है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा है कि इन सभी स्कूलों को समय दिया गया है कि वह समय सीमा के अंदर मानक के अनुरूप विद्यालय को तैयार कर लें। अगर इसके बाद भी स्कूल को मानक के रूप में तैयार नहीं किया जाता तो स्कूल की संबद्धता को रद्द करने भी में विचार किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि स्कूल की अगर संबद्धता रद्द होती है तो ऐसी स्थिति में इन सभी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को पास के स्कूल में समाहित किया जाएगा। वहीं जो विद्यार्थी इन स्कूलों से बोर्ड की परीक्षा में शामिल होने वाले हैं उन्हें उसी स्कूल के माध्यम से एडमिट कार्ड, रजिस्ट्रेशन कार्ड और तमाम जरूरी कागजात उपलब्ध कराए जाएंगे।